NewsClick में आपका स्वागत है। आज हम बात करने के लिए पहुंचे हैं राजेंद्र जी के पास। राजेंद्र जी, आपका न्यूज़ क्लिक में स्वागत है। जैसा हम जानते हैं, राजेंद्र जी वर्षों से पानी पर काम कर रहे हैं, गंगा पे काम कर रहे हैं और सूरज के तहत जितनी भी चीज़ें आती हैं जो पर्यावरण और हमारे जीवन के लिए ज़रूरी हैं, उन पर राजेंद्र जी का बहुत अहम हस्तक्षेप है। आज हम चाहते हैं राजेंद्र जी से उन मुद्दों पे बात करना जिन पे बातचीत बहुत कम होती जा रही है। जैसे पिछले सात सालों में, या यूं कहिए तो छः सालों में मोदी सरकार ने आने के बाद गंगा को लेकर जो राजनीति की है, वह उसका सच क्या है। इसके बाद अब जो शुरुआत हो रही है जल के इर्द गिर्द राजनीति की, स्कीमों की, योजनाओं की। एक तरफ हम पाते हैं कि बाढ़ है, एक तरफ हम पाते हैं सूखा है, दूसरी तरफ घाट हैं, घाट को बनाने वाली कंपनियां हैं, लगातार बढ़ता बिजनेस है गंगा के इर्द गिर्द, पानी के इर्द गिर्द और बांध के इर्द गिर्द। राजेंद्र जी, आपका बहुत स्वागत है। सबसे पहले मैं आपसे जानना चाहूँगी, इतनी वर्षों की जो आपकी साधना है गंगा पर, पानी पर, वो अभी आप कैसे देख रहे हैं? इतनी ज़्यादा बातचीत है, इतना ज़्यादा पैसा है, लेकिन गंगा का जो हाल है वो किसी से छुपा हुआ नहीं है।
देखिए, माँ गंगा हृदय रोग से ग्रसित है। माँ गंगा का सारा पानी निकाल के नहरों में डाल देते हैं और गंगा जी में केवल और केवल शहरों के गंदे पानी और उद्योगों का गंदा पानी आता है। उसमें नए बांध बन रहे हैं। आ, पिछली सरकार ने नौ दस साल पहले तीन बांध रद्द किए थे गंगा पर और भागीरथी को उसकी वर्जिन, उसकी नेचुरल फ्लो में लेके आने के लिए लोहारी लाखपाला, पाला मनेरी और भैरव घाटी, अभी ये सरकार उनको दोबारा से चालू कर रही है। तो ये समझ में आता है कि जो प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री बनने से पहले रोज़ अपनी हर सभाओं में कहते थे, मैं गंगा का बेटा हूँ, गंगा ने मुझे बुलाया है, वो प्रधानमंत्री अपनी माँ को, गंगा को कैसे भूल गए? और एक ऐसा इस देश का सबसे इस आधुनिक भारत का भगीरथ प्रोफेसर जी डी अग्रवाल, जिस गंगा माँ के लिए 111 दिन आमरण अनशन करते हुए चले गए, उसको इन्होंने ये तक नहीं पूछा। इनके कहने से अनशन तोड़ा था पिछली सरकार में उन्होंने, और इस जब इनकी सरकार में उन्होंने अनशन किया तो उससे कोई पूछने नहीं गया। तो एक इतना बड़ा कोई हस्तक्षेप ही नहीं हुआ।
कोई हस्तक्षेप ही नहीं हुआ सरकार की तरफ से।
तो एक इतना बड़ा वैज्ञानिक ऐसे ही चला गया और इनको तनिक भी दुख नहीं हुआ। तो ऐसा लगता है कि जो माँ गंगा को अविरल निर्मल चाहते थे, जो वास्तव में चाहते थे, वो इनके दुश्मन थे, उनको इन्होंने सबको अलग किया, गंगा बेसिन अथॉरिटी से सबको निकाल दिया, जीडी अग्रवाल को मार दिया। तो ये जो दिखावे की बातें हैं, ऐसा लगता है कि जैसे इस वक्त की सरकार जो है वो बाजारू सरकार है, बाजार की सरकार है। और बाजार का चरित्र होता है ग्राहक को झूठ बोल के आकर्षित करना, उसका चरित्र होता है फूट डालना, उसका चरित्र होता है ग्राहक को लूटना। तो ऐसा लगता है कि हमारी सरकार भी उसी चरित्र की सरकार है। वो सचमुच
और ख़ास तौर से जो आपने कहा कि जिन बांधों पर रोक लग गई थी और वो एक लंबे आंदोलन की और प्रेशर के बाद ही वो रोक भी लगी थी, क्योंकि मैंने भी उस समय कई स्टोरी की थी उस पूरे क्रम में।
उनको दो
तो उस समय तो लग ही नहीं रहा था कि इस रोक को हटाने के लिए, क्योंकि हटाने के लिए तो कहीं से कोई अनुशंसा ही नहीं हुई।
कह
सारे लोग सहमत थे कि ये बांध नहीं बनने चाहिए, वहाँ के स्थानीय लोग भी सहमत थे।
उस समय बीजे BJP की ही सरकार थी हिमा उत्तराखंड में। निशंक जी उस वक्त चीफ मिनिस्टर थे, उन्होंने बाकायदा लिख के दिया था कि ये बाँध नहीं बनने चाहिए। तो और कांग्रेस की भारत में सरकार थी, तो कांग्रेस BJP सबने मिलकर ये तय किया था कि हम यदि पूरी गंगा को अविरल निर्मल बनाने में देर हो रही है तो अभी कम से कम गंगा की जो मुख्य धारा है भागीरथी, उसको तो अविरल निर्मल बना दें। और उसकी अविरलता निर्मलता के लिए ये खास निर्णय हुए थे। और फिर हम लोगों ने 2014 में पूरी गंगा का जो दो नदियां और हैं, मंदाकिनी और अलकनंदा, हम चाहते थे जैसा भागीरथी में हम लोग विजय हुए थे वैसा ही मंदाकिनी और अलकनंदा में भी हो जाएं, तो फिर देवप्रयाग तक पूरी गंगा एक बार फिर वैसी ही जी उठेगी और भारत के लोग उस गीत को दोबारा से गाने लगेंगे गौरव के साथ, मैं उस देश का वासी हूँ जिस देश में गंगा बहती है। तो भारत का गौरव वापस लौटाने का काम तो गंगा ही कर सकती है। लेकिन गंगा के लिए जितना धोखा दिया हम लोगों ने, गंगा के बेटों ने जितना गंगा को धोखा दिया, इतने धोखे के बाद भी गंगा ने कैसे माफ़ किया मैं नहीं जानता। गंगा जी तो झूठ बोलने वालों को दंडित करती थी, क्योंकि पहले गंगा से डर के लोग गंगा जल हाथ में लेके शपथ खाते थे, लेकिन अब की शपथ, गंगा को शपथ, गंगा को बार बार कहना मेरी माँ गंगा है, और उस माँ गंगा ने धोख किसी को दंडित नहीं किया। ये भी इस कलयुग की देन है। मुझे लगता है कि इस वक्त ये कलयुग ही है, और जो ये कलयुग शायद इस कलयुग का कालचक्र ही झूठ बोलना, लूटना, डराना, धमकाना, ये शायद इसका चरित्र बन गया है, मुझे मालूम नहीं।
और दूसरी तरफ एक जो दिखाई दे रहा है कि तमाम जगहों पर घाटों का निर्माण बहुत ज़बरदस्त हो रहा है और उस पर जो पैसा है और उसमें जो उसका जो सौंदर्यीकरण, घाटों के सौंदर्यीकरण के नाम पर है, उसके बारे में आपका क्या कहना है?
देखिए, माँ गंगा को इस वक्त अपना प्रवाह चाहिए। यदि आप माँ गंगा को स्वस्थ रखना चाहते हैं तो उसको प्रवाह चाहिए, लेकिन हमारी सरकार माँ गंगा के स्वास्थ्य की चिंता नहीं कर रही है। माँ गंगा की बीमारी कार्डियक डिजीज है, हृदय रोग है, और उन्होंने दांतों के डॉक्टर बुला बुला के कहीं कहीं से उसके सौंदर्य के नाम पर घाट बनवाने का काम शुरू किया है। जैसे गुजरात में पहले घाट बना था, वही गुजरात में घाट बनाने वाले लोग अब गंगा में घाट बनाने की सीख दे रहे हैं। तो गंगा में जितना भी घाट बनाने का काम हो रहा है वो वहीं से आके गंगा के सौंदर्यकरण के नाम पर, सौंदर्यकरण से स्वास्थ्य नहीं होता। तुम देखो, मेरी माँ बिंदी लगाती थी कि नहीं, मेरी माँ बाल ठीक रखती थी कि नहीं, मैंने कभी नहीं देखा बड़ा जवान होने तक भी। मेरी माँ मुझे कितना प्यार करती थी, मेरी माँ मुझे कैसे दे, मेरा पोषण करती थी, उ, उसके प्रति, मेरी माँ के प्रति मेरी कृतज्ञता और सम्मान था। मैंने कभी अपनी माँ के सौंदर्य को तो नहीं देखा। तो गंगा को सौंदर्य नहीं चाहिए, माँ गंगा को सौंदर्य की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। माँ गंगा को स्वस्थ रखने की ज़रूरत है और माँ गंगा का स्वास्थ्य होगा, उसमें जो नए बांध बन रहे हैं उन नए बांधों का बनने का काम रुक जाए, अब उसमें नए बांध ना बने, पूरी गंगा की अविरलता सुनिश्चित हो जाए।
थोड़ा सा ये बताइए कि पिछले पाँच सालों में जो पिछली सरकार, मोदी सरकार रही, उसने जो पैसा, क्योंकि पैसा और अलग अलग मंत्रालय भी बने, अभी भी एक अलग मंत्रालय का निर्माण हुआ है और काफ़ी इस मामले में बजट आवंटित, तो बजट जा कहाँ रहा है वो?
देखिए, पिछली बार जब गंग, NAMAMI GANGA और गंगा पुनर्जीवन मंत्रालय बना तब बीस हज़ार करोड़ रुपए का अनाउंस हुआ। उसमें से इन्होंने करीब लगभग लगभग आठ हज़ार करोड़ तो बांट दिया। किनको बांटा? ठेकेदारों को। और उन ठेकेदारों ने क्या किया? उन ठेकेदारों ने गंगा की और बीमारी को बढ़ाया, क्योंकि गंगा की ज़मीन में जिस तरह के घाट बने हैं वो वैज्ञानिक तरीके से घाट बने हुए नहीं हैं। उन वैज्ञ जब भी कभी गंगा में फिर दोबारा से ये आएगी तो उस तरफ सिल्टिंग होगी, रेत जमेगी, उन घाटों पर जाकर रेत जमेगी। वो गंगा के प्रवाह के विज्ञान को समझकर बनाए हुए घाट नहीं है। तो ना तो उन घाटों से हमारा कोई लाभ होने वाला है, ना हमारी माँ गंगा का कोई लाभ होने वाला है, ना उनका स्वास्थ्य सुधरने वाला है। तो ये जो पैसा है ना, ये पैसा बांटा जा रहा है केवल और केवल हितैषी कॉन्ट्रैक्टर्स को, केवल अपने चाहने वाले, अपने अपने पहचान वाले हितैषियों को ये पैसा बांटा जा रहा है। इससे गंगा की सेहत और दिन पे दिन बिगड़ रही है।
और अभी जो इस बार अभी घोषणा हुई है 2 अक्टूबर और इससे पहले लाल किले से भी घोषणा हुई कि अब घर घर पानी पहुंचेगा और जल के बारे में अब सारा जो केंद्रीकरण है, फोकस है सरकार का, वो इस मामले में है कि टॉयलेट तो हमने बनवा दिए, अब हम घर घर तक पानी पहुंचाएंगे और इसके लिए पानी की एक बड़ा बड़ी योजना आ गई है, काफ़ी पैसा उसके बारे में आना है। ये पानी कहाँ से आएगा जो घर घर नल लगने की बात है?
देखो, मंत्रालयों के नाम बदलने से आपकी समस्या का समाधान नहीं होता। पहले इस मंत्रालय का नाम गंगा पुनर्जीवन था, अभी इसका नाम जल शक्ति हो गया। और जल शक्ति में तीन लाख करोड़ रुपया पाइपों के लिए हर घर में नल, हर नल में जल पहुंचाने का नारा आ गया। भाई, मैं जानता हूं कि ये सरकार नल तो लगवा देगी हर घर में, वो तो इनको आता है करना, उसमें तो ये सरकार किसी से पीछे नहीं रहेगी।
मतलब उसमें तो कंस्ट्रक्शन ही देना है, ठेकेदार को देना है।
हाँ, बस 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 ठेकेदार को देना है। वो कच्चा पक्का पाइप लगा के घर में एक बार पाइप तो लगा देगा, नल तो लगा देगा, पर नल में जल कहाँ से आएगा? नल में तो अभी जो नल हैं उन्हीं में जल नहीं है, तो फिर अगला जो ये नल जल कर रहा है इसमें जल कहाँ से आएगा? ये मेरी, मुझे बहुत बड़ी शंका है। जल इनके पास है नहीं। 72% अंडरग्राउंड एक्यूफर ओवरड्राफ्ट हो गए। भारत का जो असली बैंक है ना, वो तो भारत के भूजल के भंडार ही असली रिजर्व बैंक है। जब आपके भूजल के भंडार 72% ओवरड्राफ्ट हो गए तो आपके पास पानी कहाँ से आएगा? आप कहाँ से पानी पिलाएंगे? आप कहाँ से हर घर में नल, नल में जल पहुँचाएंगे? ये जो है ना, ये, ये कंपनियों को काम देने का धंधा है। ये कंपनियों को पैसा मिले केवल उसकी प्लान है। ये इस देश के अच्छे लोगों को पानी मिले, अच्छे लोगों को काम मिले, अच्छे लोगों का खेत में पानी होगा तो वो खेती करने लगे, उसकी चिंता नहीं है।
तो आपका कहना है कि ये जो पाइप लगेंगे इनमें पानी आने का इंतज़ाम अभी नहीं किया गया है, तो क्या जो ज़मीन से पानी निकालने की इनकी योजना है या नदियों का पानी लाने की योजना है, वो जो जो दावा किया जा रहा है वो कारगर नहीं रहेगी?
यदि बिल्कुल कारगर नहीं रहेगा, क्योंकि आपकी ज़मीन के अंदर पानी नहीं है। आपकी नदियों में जो पानी आप लेके आना चाहते हैं, कोई भी मुख्यमंत्री ये कहने को तैयार नहीं है कि उनके राज्य में सरप्लस पानी है और हम दूसरे राज्य को दे देंगे। तो जो इनका पानी का गणित है वो बिल्कुल गलत है।
हमारा कहना यह है कि यदि आप देश को पानीदार बनाना चाहते हो तो जल के साथ जन को जोड़ो, जल के साथ जन जुड़ेगा तो अपने अपने गांव में जो वर्षा की बूंदें हैं उनको पकड़ के धरती के पेट में रखेगा। धरती के पेट में रखने से मिट्टी का कटाव रुकेगा और आपका जो सूरज जो पानी की चोरी करता है वो चोरी नहीं होगी। फिर जब आपको पानी की ज़रूरत होगी तब आप अपना पानी से काम चला सकते हैं। तो देखो, इस वक्त इस सरकार को यदि सचमुच इस देश को पानीदार बनाना है तो इस देश में सामुदायिक विकेंद्रित जल प्रबंधन करने की ज़रूरत है, जैसे हमने किया। हम राजस्थान में जहाँ सबसे कम बारिश होती है, कह सकते हैं कि बारह सौ गांव जो बेपानी होकर उजड़ गए थे वो अपने पानी पर दोबारा खेती करने लगे और दो फसल से लेकर तीन फसलें तक वो उगाने लगे। तुम जानते हो ये बाढ़ और सुखाड़ कैसे आते हैं? ये जो पानी की अधिकता और पानी की कमी, ये दोनों आपदा हैं। इस आपदा से यदि बचना है तो जहां पानी बरसा, पहली बूंद पड़ते ही मिट्टी को घोलता है और फिर मिट्टी को घोल के दूसरी बूंद के साथ, तीसरी बूंद के साथ लेके चल देता है। हमारा कहना यह है कि जहां भी जल बरसा वहीं उसके साथ उसको चलना सिखा दो। वहाँ घास फूस, पत्तियाँ, मिट्टी, लूज स्टोन चेक डैम, गली प्लगिंग, नाला बंडिंग, ये सब करके उसको वहीं रोको और फिर उसको धरती के पेट में जाने दो। धरती के पेट में जाएगा तो वो मिट्टी को बहा के नहीं लेके जाएगा। आपके धरती के पेट में जहाँ भी जो रिजर्व बैंक है उनको पानी से भर लो, और यदि आपके पास रिजर्व बैंक धरती में नहीं है तो आप धरती के ऊपर नीचे लाके इकट्ठा कर लो, नीचे इकट्ठा करके फिर उस पानी से काम चला लो। हमारी सरकारें क्या करती हैं? हमारी सरकारें ये करती हैं कि पहले तो ऊपर पानी नहीं रोकेंगी, उसको नीचे आने देंगी और फिर नीचे से ऊपर चढ़ाएंगी। तो पहले तो नीचे से वो ऊपर से मिट्टी काट के लाता हुआ नुकसान करेगा, फिर आप पाइपलाइन लगा के डीजल बिजली सब खर्च करके उस पानी को ऊपर पहुंचाएंगे। तो ये जो भारत की लूट फूट के धंधे हैं और ये बाजारू धंधे हैं।
क्योंकि अभी आपने जो बात कही, जैसे ये साल जो पूरा निकला है भारत के लिए, उसमें हमने देखा है कि कुछ इलाकों में भीषण सूखा रहा और फिर उसके बाद भीषण बारिश रही और बाढ़ रही। जैसे अभी पटना और बिहार के कुछ इलाके भीषण बाढ़ में घिरे हुए हैं, पानी में घिरे हुए हैं।
तो मैं
इससे पहले जो खेती वाला समय था वो पूरा सूखा गया। आ, तो इसका भी इलाज किया जा सकता है।
बहन जी, 2019 में तीन सौ पैंसठ जिले बेपानी थे, Drought था। 190 जिले अक्टूबर में, अक्टूबर 19 में बाढ़ से ग्रसित है।
तो ये बढ़ती बाढ़ और बढ़ती सुखाड़ क्या बताती है? ये बढ़ती बाढ़ और सुखाड़ बताती है कि आपने अपने भगवान को भुला दिया। इस कॉम्प्लिकेटेड इंसान को बनाने में सबसे इम्पोर्टेंट रोल पानी का है। और पानी इस प्लेनेट के 118 एलिमेंट में से 109 एलिमेंट को अपने अंदर डिसॉल्व कर लेता है। ये जो पानी है, इस पानी के बारे में हमारी सरकारें इतनी बेरुखी से और इतने बाजारू तरीके से काम कर रही हैं, ये बाजारू काम नहीं है।
न्यूज़ क्लिक से बात करने के लिए राजेंद्र जी बहुत आपका शुक्रिया। और जैसा कि आपने बताया कि विकास और विनाश दोनों एक दूसरे का पर्याय हो चुके हैं और ख़ास तौर से मोदी सरकार ने जिस तरह से गंगा के नाम पर और अब जल के नाम पर जो एक बड़ी लंबी चौड़ी घोषणाएं की थी, वो दोनों ही गंगा के लिए नुकसानदेह साबित हुई और अभी जल के लिए नुकसानदेह साबित होने जा रही है, क्योंकि उनका पूरा का पूरा मकसद सिर्फ और सिर्फ कॉरपोरेट या बिजनेसमैन या ठेकेदारों को फ़ायदा पहुंचाना है। आने वाले दिन और भयानक सुखाड़ और और भयानक बाढ़ के हो सकते हैं। ये आशंकाएं चारों तरफ से आ रही हैं। बस सरकार इसे न सुनने को तैयार है और न देखने को तैयार।